नमस्कार मित्रों, आपका इल्विन क्लासेस के यूटूब प्रेट फाम पे बहुत-बहुत स्वागत है चुनावी बांड, इलेक्ट्रोलर बांड, जिसे चुनावी चंदे की संग्या दी गई है चंदा देने वाला व्यक्ति का नाम उपे नहीं किया जाता है, अर्थाद गुमनाम रहता है जिससे हमारे संविधान के अनुछेद 19-1-1 का उलंगन होता है ऐसा हमारे मुख्य नयाधिस, भारत के मुख्य नयाधिस, चंदरशुर्जी का कल निर्णय आया है जिसमें चुनावी चंदे को इलेक्रोलर बांड के द्वारा जो चंदे दिये गए है उसको असम वैधानी करार दिया गया है, मामला तुल पकड़ता नजर आ रहा है अभी 2-3 महीनों बाद 2024 का लोगसभा का चुनाव होने वाला है सबसे जाधे जो कैंद्र में सरकार है, उनके पास इस प्रकार के चंदे आए हैं उसके बात सभी पार्टिओ के पास लगभग लगभग चंदे आए हैं आईये जानते हैं कि इस निर्णय का क्या अशर पड़ेगा? या निरनय क्यों दिया गया, चुनावी बांड होता क्या है और किस पार्टी को सबसे ज़्यादे इससे दिक्कत होने वाली है तो आज की इस हम कच्छा में बात करेंगे कि सुप्रीम कोट के सुप्रीम फैंसले से किस पार्टी को सबसे ज़्यादे नुकसान होगा आज की इस कच्छा में हम बात करने वाले हैं जो चर्चा के हमारे पक्ष होंगे कि खबर क्या है चुनावी बांडी स्कीम क्या है अलोचना और सरकार का पक्ष क्या है और हमारे सुप्रीम कोट का निरने क्या आया है इन चारों को केंदर में रहकर हमारी इस कच्छा की बाते ह होंगी डियों सब्सक्राएं होंगी तो आएगे बात कर लेते हैं चुनावि बांड ऍसीं क्या है चुनावि बांड इसंक्री अरोड जेटली जब Bitcoin बिट मंत्री थे वर्स 2017 में तो इस प्रकार के बांड को प्रस्तूत किया था चुनावी बाइड प्रनाली बित बिधेयक 2017 के माध्य। प्रस्तूत किया गया था वर्स 2018 के इसको लागू कर दिया गया किस-किस दल को यह चुनावी बाइड मतलब इसके तहत पराप्त हो सकता है तो जो प पंजीकृत राजनितिक दलों को बेतिजत्त या संस्थागत दाने के लिए यह साधन है और देनदाता जो दान करेगा जो चुनावी माध्यक के माध्यम से सीधे पार्टी फंड में पैसा ट्रांसफर करेगा उसका नाम गुम नाम रखा जाएगा अर्थात उसके नाम को उजागर नहीं किया जाएगा जो चुनावी बांड है केवल एक ही बैंक है भारत में वह जारी करता है उसका नाम इस्टेट बैंक आफ इंडिया है SBI केवल चुनावी बांड जारी करने वाला भारत का बैंक है जो एक हजार उपए से लेकर एक हजार उपए के भी चुनावी बांड जारी कर सकता है दस हजार के भी एक लाख रुपे तक का एक करोन के बांड वो जारी कर सकता है बांड जब जारी होता है तो जिस तारीक से जारी होता है उस तारीक के 15 दिन के अंदर तक ही उसकी वैलिविल्टी रहती है जैसे एक तारीक को चुनावी बांड एक करोन रुपे का जारी कर दिया गया तो उसको 15 तारीक तक ही किसी न किसी पार्टी को जो राजनितिक दल है उनको चंदे के रूप में दे देना होगा, तभी उसकी मानिता है अन्निथावा निरास्त हो जाएगा, अगली लाइन हमारी है, जारी होने की तारीक से 15 दिनों के लिए यह वैद होता है, अब यह कैसे, जन प्रतनिधित्त अधनियम 1951 की धारा 29-1 के तहट पंजिकरित राजनितिक दलों को यह दिया जाता है, जो जन प्रतनिधित्त अधनियम 1951 की धारा 29-1 के अंतरगत जितने पंजिकरित राजनितिक दल है, आप उनको चुनावी बांड के माध्यम से पैसा दे सकते हैं, पार्टी के करीबी बन सकते हैं बिना चर्चा में आये हुए दिजिटल अत्वा चेक के माध्यम से खरीच सकते हैं चुनावी बांड को अब डिजिटल लेंदेन के माध्यम से या चेक देकर भी उसको खरीच सकते हैं नगदी करण केवर राजितिक दलों के अधिकरित खाते म में लागू की गई थी, इसके वल SBI ही प्राधिक रित्वाइंग है, जो चुनावी बांड को जारी करता है, एक हजार रुपए, दस जार रुपए, एक लाक रुपए, दस लाक रुपए, एक करोण रुपए तक के चुनावी बांड जारी किये जा सकते हैं, इसकी बैदता चुनावी जो इलेक्ट्रोलर बांड है, चुनावी चंदे की जारी होने के तिथी, एक के 15 दिनों के भीतर तकी बैद रहता है, हमारा जो जान प्रतने तो अधनियम 1951 के धारा 29A के तहा, चितने राज़ितिक हैं, पंजिक रिद्दल हैं, उनको ही हम चंदा के रुप में दे सकते हैं, चुनावी बांड खरीदने के लिए या तो हम डिश्चल पेमेंट करेंगे, या चेक के माध्यम से पेमेंट कर सकते और चुनावी बांड को खरीद सकते हैं, केवल जो नगदी के हस्ताना अंतरण होगा, वो राज़िक पाटियों के खाते में होगा, जो चुनावी बांड खरीद कर राज़िक पाटियों के खाते में पैसा देगा, उसके नाम को गुमनाम रखा जाएगा, इसी पर यह फैसला आया है, आईए आगे देखते हैं, अलोचना और सरकार का पक्ष इसमें दोनों बाते हैं, मुल उदेश क्या है, चुनावी बित्पोसर में पारदर्स्ता लाने में बिफल है, यह जो चुनावी बांड है, वो चुनावी जो फंडिंग होती है, उसमें पारदर्स्ता लाने में यह बिफल रहा है, कैसे हम पार में रखकर वह पार्टी नितिया और योजनाय बनाएंगी या उनको कहीं न कहीं से लाफ देगी तो वही बात कह रहा है कि जो इसका मूल उद्देश से था चुनावी बांड का मूल उद्देश से था वही अपने मूल उद्देश को पाने में ही या चुनावी बांड बिफल इसमें देखी जा रही है क्योंकि नामी गुम नाम है कौन दे रहा है कौन पा रहा है या सरकार उजागर नहीं करती है उसके बाद जो बित अधिनियम में संसोधन से राजितिक दलों को बांड से प्राप्धन का खुलासा करने से छूट है बित अधिनियम में जो हमारा जागर नहीं करेंगे उससे छूट दे दिया गया है ये लोग खुद ही अपना संविधान संसोधन कर लिए हैं राजितिक दलों को असिमित कार्पुरेट वित पोसन का द्वार खोलता है जो राजितिक दल है उनको कार्पुरेट सेक्टर असिमित पैसा दे सकता है उस पर बंदी नहीं है क्रोनी कैपिलिजम से इसको बढ़ावा मिलेगा और सुचना के अधिकार से इसको समझा होता है मतलब सुचना के अधिकार के तहट हम नहीं पूछ सकते हैं कि किस पार्टी को किस व्यक्त के द्वारा कितना चुनावी बांड के रूप में पैसा मिला है अधिकार की शुरक्षा रहती है कि अमुक व्यक्ति ने इतना पैसा इस पार्टी को दिया सरकार का अपना पक्ष है सरकार का पक्ष है कि जो बैचारिक रूप से कोई व्यक्त किसी पार्टी से जुड़ा है और वो अपना नाम उज्यागर नहीं करना चाहता है और पार्ट में काले धन के प्रवाह को रोका जाएगा डाइरेक्ट पैसा नहीं आएगा जो पैसा आएगा वो उनके नामों को जान नहीं सकते तो सूचना का अधिकार RTI 2005 का उलंगन हो रहा है इससे आर्टिकल 191 का उलंगन हो रहा है वाके वो अग्रत की सुतंत्रता से संबन्दित जो हमारा अनुछेद है भारती अनुछेद उसका भी उलंगन या कर रहा है चुनावी बांड कोर्ड फ प्रुचाहन दिया जा रहा है मतलब कुछ ले लेंगे और कुछको प्रुचाहित करेंगे इसको बढ़ावा मिल रहा है और इसके तहट जो संबैधानिक संसोधन किया गया है वह असमवैधानिक है चुनावी बांड के बचाओ का कोई आधार नहीं है कि हम चुनावी स्कीम को ही असमवैधानी घोशित कर दिया गया इससे काले धन का प्रवा रोकना नहीं दिख रहा है काले धन का प्रवा रोकना इससे मुम्किन नहीं है देंदाता की गुमनामी सुनिश्चित करना इसका लक्ष है देंदाता की गुमनामी को सुनिश्चित करना इस चुनावी बांड खरेत के किसी पार्टी को दे देगा तो उसे परदर्शिता आने वाली नहीं है जो SBI को चुनावी बांड जारी करने पर तत्काल रोक का अदेश जो SBI State Bank of India चुनावी बांड जारी कर रहा है वो चुनावी बांड जारी करने पर तुरंत अविलम रोक लगा दी गई ह सुप्रीम कोट के इस निर्णय के द्वारा 6 मार्च 2024 तक विबांड दे SBI और चुनाव आयोग 6 मार्च 2024 तक State Bank of India और चुनाव आयोग यह विबांड दे कि किस पार्टी को चुनावी बांड के द्वारा कितने पैसे दिये गये और कब-कब दिये गये किस व्यक्त के द्वा गया था कि किसी व्यक्त के नाम को उजागर नहीं किया जाएगा या कोई RTI के ताथ पूछता है कि किस पार्टी को चुनावी बांड के रूप में कितने पैसे मिले हैं कितने करोन रूपए मिले हैं तो वो सुचना देने से जो संविधान का संसोधन करके छूट दी गई थ जो ततकालिन केंद्री सरकार को सकते में डाल दी है कि सबसे जादे जो चंदे के रूप में चुनावी बांड के रूप में पैसा भारती जनता पार्टी को मिला है या पैसा किसने दिया कहां से दिया कब दिया इसका बेवरा सरकार देना नहीं चाहती है संविधान संसोंध लादी 2014 से ही भारती जन्ता पार्टी की केंद्र में गटवंधन की सरकार है तो सुप्रीम कोट ने यह निर्णे दिया है जरूर ही इस निर्णेयों का असर सभी पार्टी उपर थोड़ा बहुत होगा यह रही चुनावी बांड से सम्मंदित अब आगे देखना हो कि इस पर स लक्षा के साथ पस्तित होंगे तब तक के लिए बहुत दो धन्यवाद नमस्कार